मैं देश्की राजधानी दिल्ली में हूँ दिल्ली में ये कश्मीरी गेट का इलाखा है जहां सहा ओडिटोरियम नामा के एक ओडिटोरियम है जिसकी कैपेशिटी लगवग पंद्रसों लोगों किये में भी आपको दिखाऊंगा बाबा साफ डॉक्टर अम्मेटकर की जैनत दस्तारीक काज दिन है और दस्तारीक में बाबा साब डॉक्टर में जैनती मनाई जारी है मैं गेट है जहां से एंट्री जो है वह अंदर हुई है बहुत सारे मुख्या तीती मुख्या वक्ता आज यहां पर रहे हैं विसे इस रूप से अगर मैं कहूं तो साहाओडिटोर ने जो डेशू दिल्ली में काम करता है वो तमामों टुकडों में सरकार ने जी करनल के बाद में इसको कर दिया तो यह एंट्री है जहां भगवान बुद्ध और बाबा साब डॉक्टर मेटकर की फोटो लगाए गई है तो यह सेलफी पॉइंट है लोग फोटो घचवा र इस प्रोगाम को मना रहे है राजिंदर प्रसाज जी जो महा मंत्री है उनकी संचालन में प्रोगाम हो रहा है और की जो अवल इंडिया से सरकारी करमचारी जो संग्ठ ने उसके प्रदान महासेचेवा यार जोसी साब तमाम लोग हैं जो समाज में अक्सार आप जिनको दे हम यहां पहुंचे हैं वन्दा सिध्यारत का बिशेस गायन हुआ है वो कुछी नकर उत्तर प्रदेश से चल करके आई हैं तो बड़ी बात इस जैनती को दिखाने का उदेश मेरा सिर्फ इतना है कि यह कहा जाता था कि बाबासाब डॉक्टर मेटकर की जैनती अप्रेल के म देखिए सर इंक्रीटिबल चीज है यह से महापूरुस ही है अब भारत रतन नहीं है बिस्वरतन है और इन्होंने ऐसा प्रकास दिया कि जितना भी जयनती मनाई जाए वो इनके लिए कम है जयनती मनाई जारी है उनकी विचारों पर भी काम हो रहा है ऐसा तो नहीं है कि मोधी सरकार की तरह फोटों पर माला और विचारों पर ताला का प्रवाम चल रहा है थोड कुछ के चाईटी से चाइना की क्राइटी से oxidता से लिदी से इस तुँं होगा is ज़ादा ब्राइटि आपको को हमार दिन होते हर भाँ करें चाहिए हमारे हूं के लिए непसheld twin धूह ज़्यारे कि पृपी बहुत बहुत बड़ी भाते हैं ऐभापासाब को और चार पंद देख रहा था कि amir का में वां के जो अबाबा साब के लिए पिद्र हैं जबना के पैदा जैंगे तब भी बाबाबस आपका नहीं उतार सकते हैं दूसरी तरप देखेंगे तो उदर खाने का प्रोग्राम में रात्त्री भोघ का आयोजन क्या कि हैं आपको अंदर लेकर चलता हूं और दिखाने की कोशिज करता हूं कि अंदर जो ओडिटॉरियम है क्या हाल है यहां से एंट्री इसकी हो रही है लोगों का आना जाना बरकरार है लोग खाने पर भी है पंद्रसों की कैपेशिटी सी ओडिटोरियम की बताई जा रही अब देखते अंदर चल गए कितने लोग यहां पर हैं तो आडिटोरियम जो है वो इक तरीके से आप देखेंगे के पूरी तरीके से खचाकच भरा हुआ है और उपर बालकानी में भी जो जो जैनती का आयोजन का आनंद जो वो ले रहे हैं मेरे पीछे देखेंगे के राज राजकुमार आनंजी जो दिल्ली सरकार के कैबिनेट मंतरी यह उनका संबोधन चल रहा है राजकुमार आनंजी का भासन चल रहा है इन से पहले तमाम वो लोग बोल करके गए हैं और मंचपर भी जिन लोगां का संबोधन होना और माने के पी चोधरी जी जो एलाइसी के सरकारी करमशारियों के प्रदान महासाचिव हैं उनके बाद म सुभासपादरी जी का संबोधन होना उसके बाद में जोसी जी का भी संबोधन होना कुछ एक लोग और हैं जिनको अपना स्पीश देना है और बाबा साहब डोक्टर मेट करके जीवन से जुड़ी तमाम बातें जो वो लोग हैं बता रहें कितने संगर से क्या कैसा और कैस प्रदेश के लोग यहां बिद्धुत के लोग वो पहंचे हैं बिद्धुत डिपार्टमेंट के सरकारी करमिशारी हैं और जो मापदंड उन्होंने समाज के सामने रखे हैं उस रास्ते पे चलके उसमापदंडों पर हमें चलने का परियास करना चाहिए और pay back to the society अगर जहां से हम आए हैं अगर society को समाज को अगर हम कुछ वापिस नहीं देंगे तो यह कुछ करने का हमारा कोई मकसद रह नहीं जाता है हमारा मकसद यह जादा से जादा लोगों को जागरूप करें जो बाबा साब के विचारों को पढ़ें और विचारों को पढ़ने के बाद में उस पे चलते वे समाज को कुछ ना कुछ किसी ना किसी तरीके से जिसको समाज को पीछे छोड़ गाए हैं उनकी मदद करें उनको प्रभडाई में मदद करें लिखाई में मदद करें और जो उनको अच्छा नागरी बनाने में मदद करें पिछले 25 सालों से निजी छेत्रमा आरच्छन की मांग कर रहा है महासंग आज भी वही बात वही प्रस्ताव इस मंच पर पास हुए इस तरकार के नुमायन देया आपको लगता है कि निकट भविसे में आपकी मांगे मानी जाएंगी मुझे अभी नहीं लगता जब तक इस पे कोई बड़ी संगर समाज में खड़ा नहीं होगा क्योंकि सब लोग जानते हैं समीधान पे देश मैं मानता हूं कहने के लिए चल रहा है आनसिक समीधान देश कैसे तरकि करेंगो बढ़ेया पढ़ाई नहीं होगी तो बेश कैसे तरकि करेंगा एक तरफ डिचल लईडिया बन रहा करें रोटी के जगड़ा हुरा है रोटी नहीं कहने केलिए रहा सि.'" होगा तो तब जाकर के उस रास्ते पे हम चल पाएंगे और उस चीज को अचीव कर पाएंगे अग प्राइवेट में रिजिर्वेशन होगा क्योंकि अभी सभी लोग इसमें सामिल नहीं है यह बहुत बड़ी लड़ाई है छोटी लड़ाई नहीं है एक आखिरी सवाल एक दोर था से 25 साल तीस साल पहले जब हमारे समास का कोई श्रुलकाष्ट का आदमी आता था दसमी आता था नौकरी मिलती थी तिन तिन चार चार नौकरी इसके हाथ में होती थी सोच ताता कौन सी जोईन करूं कौन सी छोड़ दूँ आज उनके बच्चे करने के बाद मैं भटक रहें तसजार की नौकरी तलास कर रहें कहां से चले ते कहां अगे इस समस्या का कोई समाध हने क्यों कि आप प्रभुद्ध लोग हैं आप पड़े लेखे लोग हैं आप नौकरियों में अगर आप लोगों के पास समाध हने योग तो पर गाउओं देहात में हाशिय पर जो समाज बहरा है तो देखिए हमारे पार्लैमेंट में एक सो इकती सानसद एं और वो सानसद इस बात को नहीं समझ पा रहे हैं वहिस समाज हमारा जा कहरा है बाबाँ साहब ने अगर पॉलिटिकल रिजरिवेशन की जो बात की तो संख्या की द्रस्ति इसे तो पॉलिटिकल रिजर्विशन मिल गया लेकिन वहां जा करके सिर्फ पार्टी की गाइडलाइन पर ही काम करते हैं समाज की परती कोई काम नहीं करते हैं यह मैं खुले मंच में यह कहना चाहता हूं अगर वह सारे लोग मिल जाए 131 समाज की बात करें और इधर पढ़े एक पूरा इस तरह का पूरे देश में एक क्या मजबूरी जो राजनितिक लोग जो है वह आपका समर्थन नहीं कर रहे हैं आप वह भी सोसाइटी का हिस्सा है साम को चाहर दिन में कही रहे हैं साम को तो लोटकर घर में आना पड़ता है बच्चे तो उनके भी बेकारी लगे हम समाज में हैं लेकिन नजर उदार आने चाहिए उस तरह की सोच रखते हैं जब तक उनकी कॉंसलिंग नहीं होगी पढ़े लिखे सांसद नहीं आएंगे गिंती पूरी करने के लिए ऐसे सांसद आते हैं जो कभी ना पढ़ना जानते हैं ना वह समझना चाहते हैं चीज़ों को ना वह बाबा साब को पढ़ते हैं वह क्या पढ़ते हैं वह हमें नहीं पता अब यह मजबूरी हो गई है यह पोलिटिकल आरक्ष्टन कथम इसे होने वाला नहीं है क्योंकि वह लोग पार्टियों के साथ जुड़ गए हैं जितने लोगों को वह जिनको चाह पॉलिटिकल आरक्ष्टन खतम होगा यह तो उनके लिए बढ़ी चीज मिल गये हैं उसे जो चाहाओ वो करवालो जो चाहाओ करालो जो पास करालो जो चाहाओ विधान सहभा में पास करालो जो पार्लेमेंट में स्टीति स्टेट गोश्याद जी थे जो सरकारी करमचारियो पूरा पक्का डाटा तो नहीं हमारे पास भी लेकिन यह सच्चा ही है कि बाबा साहब की जैनती अप्रेल के महीने माले जाती है